Shaheen साहब, नरगोगी में मुख्यमंत्री nitish kumar मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास किया है, जिसको आपने बवाल मचा दिया है, सत्याग्रह पे बैठ गए आप। और आपका अभी मुख्यमंत्री जी ने भरी सभा में जवाब दिया है कि अगर ऐसा ही था तो आप अपनी सरकार में क्यों नहीं मेडिकल कॉलेज बनवाए, या आपने इन्हीं की सरकार में पहले क्यों नहीं आप अपनी जो समस्तीपुर टाउन था उसमें ज़मीन दिए सरकार को।
हाँ देखिए, ये मेडिकल कॉलेज का मामला पर मुख्यमंत्री जी ने खुली सभा में कई बातों को कहा, तो हम उस बात को स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि 2012 में मुख्यमंत्री जी ने अपने भाषण में भी इस बात को कहा कि यह केंद्र प्रायोजित योजना है और 2012 की यह योजना थी और बिहार के पाँच ज़िले में मेडिकल कॉलेज खोलने की अनुमति भारत सरकार ने 2012 में दी थी। और 2012 में भूल गए थे माननीय मुख्यमंत्री जी कि 2012 में यूपीए की सरकार थी। यह मेडिकल कॉलेज जो बिहार में पांच मेडिकल कॉलेज खुलना है, जिसमें समस्तीपुर भी है, वह यूपीए मनमोहन सिंह के सरकार की देन है, जब हम लोग की केंद्र में सरकार थी। एक सवाल का उनके जवाब हुआ कि आपने अपने कार्यकाल में क्यों नहीं खोला। दूसरी बात यह कि भाई ज़मीन क्यों नहीं उपलब्ध कराया। मुख्यमंत्री जी का एक सवाल था कि ज़मीन क्यों नहीं उपलब्ध कराया। जैसे ही मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए जिला प्रशासन को और राज्य सरकार ने ज़मीन तलाशनी शुरू की, तो राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने ही हाउसिंग बोर्ड का प्रस्ताव जिला पदाधिकारी से मांगा और जिला पदाधिकारी ने हाउसिंग बोर्ड का प्रस्ताव बना करके भेजा और हाउसिंग बोर्ड ने भी अपनी सहमति दे दी कि जिला मुख्यालय में मेडिकल कॉलेज के लिए हम ज़मीन देने को तैयार हैं। हम लोग हाउसिंग बोर्ड के लिए जो जिला मुख्यालय में है इसलिए प्रयासरत थे कि पूरे ज़िला का मुख्यालय है वो, यातायात के दृष्टिकोण से चाहे ट्रेन से हो, बस से हो, वहाँ पर तमाम तरह की सड़कों का मिलान है वहाँ पर, और ज़िला में आने जाने की बहुत सुविधा है, रहने वगैरह की पूरी सुविधा है, क्योंकि मेडिकल कॉलेज में बाहर से बच्चे सब पढ़ने के लिए आएंगे, अदर स्टेट से आ सकते हैं, अदर कंट्री से लोग आ सकते हैं, तो हर तरह की फैसिलिटी उनको चाहिए होती है। ख़ास तौर से जो इलाज कराने वाले लोग हैं, जो 45 लाख ज़िला की आबादी है, और 45 लाख ही नहीं कहिए, बल्कि बेगूसराय ज़िला में मेडिकल कॉलेज नहीं है, बगल का खगड़िया ज़िला में मेडिकल कॉलेज नहीं है, इधर कई ज़िला में मेडिकल कॉलेज नहीं है, कहीं के लोग को मतलब डेढ़ दो करोड़ की आबादी पे एक मेडिकल कॉलेज समझिए खुल रहा है, तो इस डेढ़ दो करोड़ की आबादी कहाँ आसानी से आ सकती है। तो गरीब गुरबे का ध्यान में रखते हुए सरकार का यह दायित्व है कि कोई भी योजना इंप्लीमेंट करने से पहले गरीब गुरबे का ध्यान दे कि समाज का कमज़ोर तबका, अंतिम पायदान पे रहने वाला लोग आसानी सुलभ के साथ योजना का लाभ ले सके। तो हम लोग को था कि बेगूसराय, खगड़िया या आसपास के ज़िला के लोग भी आसानी से 10-20 रुपया 25 रुपया किराया दे करके ज़िला मुख्यालय में आ जाएंगे और वहाँ पर अपना इलाज करा लेंगे। इसीलिए हम लोगों ने कोशिश किया था और सारी प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई थी। स्वास्थ्य विभाग और हाउसिंग बोर्ड की सारी प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई थी। उसके बाद एक व्यक्ति के कहने पर आपने, एक व्यक्ति के कहने पर आपने 45 लाख आप जनता को नाराज कर दिया, सिर्फ एक व्यक्ति को खुश करने के लिए। इस बात पे हम लोग की आपत्ति थी। हमने पत्र लिखा था मुख्यमंत्री जी को। दो बार मुख्यमंत्री जी से मिलकर मैंने पूरी बात बताई, परंतु निर्णय उसी एक व्यक्ति के पक्ष में गया, 45 लाख जनता के विपक्ष में चला गया। तो इसीलिए हमने पत्र लिखने के बाद, मिलने के बाद जब नहीं हुआ तो मैंने सत्याग्रह के माध्यम से, जो गांधी जी ने बताया था उसके माध्यम से हमने वहाँ पे एक आंदोलन किया, जिसमें पूरे ज़िला के प्रबुद्ध लोग वहाँ पर उपस्थित हुए। और एक सवाल और मैंने उठाया कि आखिर इतनी बड़ी चीज़ जो जिला मुख्यालय में होनी चाहिए थी वो दूसरे जगह चली गई। और जिस तरह मैं मुख्यमंत्री जी से मिलकर उनको कन्विंस करने का और समझाने का कोशिश किया, लेकिन पता नहीं जनता दल यूनाइटेड के बड़े-बड़े नेता या एनडीए के कई नेता कैसे इतने बड़े मुद्दे पे चुप बैठ गए। आखिर राज्यसभा सदस्य रामनाथ ठाकुर जी थे, मैंने चाहा कि उनको भी चाहिए था कि वो भी इस मुद्दे को लेकर के, क्योंकि जिला मुख्यालय से वो प्रतिनिधि रहे हैं, वो सच बात मुख्यमंत्री जी को बताएं और जिला मुख्यालय में medical college खुले, लेकिन वो मौन रह गए, मौन समर्थन दिया।
jdu के मन, मंत्री भी तो आपका समर्थन किए हैं।
हाँ, निश्चित रूप से सिर्फ एक व्यक्ति, मैं धन्यवाद देता हूं महेश्वर हजारी जी का, जो वहां के पूर्व सांसद रहे हैं, अभी वो हैं कल्याणपुर से, क्योंकि यह सब मामला सिर्फ समस्तीपुर शहर का नहीं था, यह मामला पूरे कल्याणपुर विधानसभा, वारिस नगर विधानसभा, रोसड़ा विधानसभा, हसनपुर विधानसभा, विभूतिपुर, समस्तीपुर, तमाम लोगों के लिए, यहाँ तक कि मोरबा विधानसभा, सब लोगों के लिए सुलभ था। मैंने सबके लिए आवाज़ उठाया था। पता नहीं जनता दल यूनाइटेड के तमाम नेता, मैं सबसे संपर्क किया, सारे नेताओं से, सभी विधायकों से, मंत्री से, सांसद से, हमारे जो स्थानीय सांसद लोकसभा हैं रामचंद्र पासवान जी थे पहले, उनसे ही मैंने अनुरोध किया था। उन्होंने मुझे आश्वस्त किया था कि मैं इस मुद्दे पर बात करूंगा, लेकिन उनका तो निधन हो गया, इसलिए मैं उनको बहुत जिम्मेदार नहीं मा-, मानूंगा। लेकिन फिर भी जितने लोग थे सब लोग, भाजपा सिर्फ वोट मांगती है, जनता दल यूनाइटेड के लोग सिर्फ वोट मांगते हैं, लेकिन इतनी बड़ी चीज़ समस्तीपुर जिला से चली गई। अब यही नहीं, यहाँ तक कि इंजीनियरिंग कॉलेज का भी प्रस्ताव है, जिसके लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ने हाउसिंग बोर्ड का प्रस्ताव मांगा और सारी प्रक्रिया हमने पूर्ण करा ली है। जिस तरह medical college के लिए पूरी प्रक्रिया करा ली, इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए सारी प्रक्रिया पूर्ण करा ली। माननीय मुख्यमंत्री जी से ही मेरी बातचीत हो गई, उन्होंने भी आश्वस्त किया था कि हाँ हो जाएगा। लेकिन अब यह पता चल रहा है कि इंजीनियरिंग कॉलेज भी फिर उसी तरह जिला मुख्यालय से 30-40 किलोमीटर दूर नरघोघी में खोलने की कोशिश की जा रही है।
आखिर ये लोग चुप क्यों बैठे हुए हैं? जो जनता दल यूनाइटेड के नेता हैं, भाजपा के नेता हैं, लोजपा के नेता हैं, ये चुप क्यों बैठे हुए हैं? हम एक प्रतिनिधि होने के नाते अपने दायित्व को समझते हैं और जिस तरह medical college के लिए हमने इतना कोशिश किया, इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए अगर सरकार ने हमारी बातों को गंभीरता से नहीं लिया और सही जगह का चयन इंजीनियरिंग कॉलेज में भी नहीं किया तो इससे बड़ा आंदोलन होगा। अब समस्तीपुर की जनता अपने साथ हो रही नाइंसाफी को बर्दाश्त नहीं करेगी और मैं तमाम लोगों के साथ मीटिंग करके इस मुद्दे को बहुत मजबूती के साथ उठाऊंगा। और भी विधानसभा चालू होने वाला है, इस चलते सत्र में मुख्यमंत्री जी से भी मिलूंगा, सदन में भी उठाऊंगा और कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे कि जिला मुख्यालय में जमीन रहने के बावजूद, सारी प्रक्रिया और सहमति मिलने के बावजूद जिस तरह से सरकार एक व्यक्ति को खुश करने के लिए तमाम संस्थाओं को यहाँ से दूर देहात में ले जा करके जहाँ पर आवागमन और विभिन्न तरह की समस्याएं उत्पन्न हो सकती है भविष्य में, वहाँ पर एक व्यक्ति को खुश करने के लिए 40 लाख 50 लाख लोगों को नाखुश करने की कोशिश की जा रही है। कतई इसे मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा और जनता के हित में इसके लिए मैं लगातार सदन से लेकर सड़क तक लड़ता रहूंगा और बाध्य करूंगा सरकार को। और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे इस आंदोलन से, हमारे इस आग्रह से सरकार झुकेगी, सरकार मानेगी। यही बात मैं बताना चाहूँगा।
धन्यवाद।